Thank you Jesus. हम लोग निकालेंगे निर्गमन उसका 19 अध्याय 16 और 17 वचन। निर्गमन 19 अध्याय 16 और 17।
पढ़ो।
सॉरी, निर्गमन नहीं, जेनेसिस, उत्पत्ति, उत्पत्ति 19 अध्याय 16 और 17।
पढ़ो।
हम्म, पढ़िए।
पर वह विलंब करता रहा। इस पर उन पुरुषों ने उसका और उसकी पत्नी और दोनों बेटियों के हाथ पकड़े, क्योंकि यहोवा की दया उस पर थी, और उनको निकाल कर नगर के बाहर कर दिया। और ऐसा हुआ कि जब उन्होंने उनको बाहर निकाला तब कहा, अपना प्राण लेकर भाग जा, पीछे की ओर न ताकना और तराई भर में न ठहरना, उस पहाड़ पर भाग जाना, नहीं तो तू भी भस्म हो जाएगा। आगे।
ओके, हालेलुया।
हालेलुया।
तो, अ, उत्पत्ति उसके 19 अध्याय में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर कहानी है लूत और उसके परिवार की। कहानी नहीं, मतलब ये सच्ची घटना है Bible में। लूत, उसकी पत्नी और उसकी दो बेटियाँ, ये अपने परिवार को लेकर एक ऐसे शहर में वो लोग सेटल हो गए थे जिस शहर का नाम था सदोम और गोमोरा, ठीक है। और ये शहर इतना पाप में गिर चुका था, ये शहर इतना दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा था, ये शहर में दिन ब दिन एक नए नए तरीके से लोग जो है कैसे पाप करना है, ठीक है, ये चीज़ों को वो लोग वहाँ से उत्पन्न हो रही थी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखेंगे, ये जो लूत है इसके घर में दो स्वर्गदूतों को भेजा गया, ठीक है, ताकि उसको उस नगर से बाहर निकाला जाए। और वो स्वर्गदूत जब आए तो वो लोग एक पुरुष का, पुरुष के रूप को धारण करके लूत के घर में प्रवेश किए। और जैसे ही उस नगर के लोगों को पता चला कि लूत के घर में कोई दो मेहमान आए हुए हैं, उनको ये नहीं मालूम कि वो स्वर्गदूत है, उनको लगा दो पुरुष आए हैं। तो जैसे ही उनको पता चला कि लूत के घर में दो पुरुष हैं, तो सारे के सारे शहर के पुरुष लोग लूत के घर के बाहर खड़े हो गए, खटखटाने लगे कि तेरे घर में जो दो मेहमान आए हैं उनको बाहर भेज, क्योंकि हमको उनके साथ क्या करना है, व्यभिचार करना है, शारीरिक संबंध बनाना है। यानी पुरुष पुरुष के साथ व्यभिचार करना, मतलब इस इतना घिनौने पाप में वो शहर चल रहा था। और अगर हम इतिहास देखेंगे ना उस शहर का, तो ऐसे बताया जाता है कि वहाँ जो लोग थे वो उनका ऐसा एक त्योहार आता था जिस त्योहार में वो अपने पत्नियों को क्या करते थे, अदला बदली करते थे।
और वो चाहते थे कि उनकी पत्नियां हमेशा सुंदर दिखे उनको, क्योंकि एक स्त्री जब बच्चा गर्भ, गर्भ धारण करती है, बच्चा जन्म देती है, तो उसका शरीर जो है बदलने लगता है। तो वहां के पुरुष व्यभिचार में, वासना में इतने गुम हो गए थे कि वो अपने स्त्रियों को गर्भ धारण करने नहीं देते थे। वो उनको ऐसा पदार्थ पिला देते थे कि उनका गर्भपात हो जाए, बच्चा गिराने जैसा। वो लोग इसीलिए वहां पर एक फ्रूट था, एक फल था जिसका नाम ही सदोम एप्पल जिसको कहा जाता है। उसका जूस निकालकर वो अपने स्त्रियों को देते थे ताकि वो कभी गर्भ धारण ना करने पाए। यानी इतना उनका दिमाग, जैसे उत्पत्ति छठे अध्याय में अगर हम देखेंगे, परमेश्वर ने क्या कहा कि उनकी सोच विचार ही क्या हो गई थी, भ्रष्ट हो गई थी, बुद्धि ही भ्रष्ट, ऐसे पाप से भरा हुआ वो नगर था। लेकिन उस नगर में कौन निवास कर रहा था? लूत, उसकी पत्नी और उसके दो बेटियां, जो प्रभु यहोवा पर विश्वास करते थे, जो परमेश्वर के, जो धर्मी लोग थे, पवित्र जीवन जी रहे थे। भले ही वो एक गलत नगर में जी रहे थे, लेकिन वो प्रभु का भय मानकर जी रहे थे। लेकिन परमेश्वर ने निर्णय लिया कि ये शहर अब क्या करना है, मिटा देना है इस शहर को, अब और सहन नहीं होगा होगा। हालेलुया। तो परमेश्वर ने निर्णय लिया कि सदोम और गमोरा को हम क्या करेंगे, आग के आग भेजकर सदोम और गमोरा को नष्ट कर देंगे। लेकिन नष्ट करने से पहले लूत, उसकी पत्नी और उसके दोनों बेटियों को क्या करना है, बाहर निकालना है। हालेलुया। ये जो संसार में आज हम जी रहे हैं, यहाँ पर भी पाप बढ़ता जा रहा है, दिन ब दिन अंधेरा बढ़ता जा रहा है। हालेलुया। लेकिन जो प्रभु यीशु पर विश्वास करते हैं, जो लोग प्रभु यीशु मसीहा के द्वारा धर्मी ठहराए गए हैं, इस दुनिया में हम अच्छे कामों को करके धर्मी नहीं बन सकते। समझ में आ रहा है? यानी तुम भूखों को खाना खिलाओ, चारा खिलाओ, भला काम करो, तुम कितना भी भला काम कर लो, मैं ये नहीं कहती कि भलाई नहीं करनी है, करनी है, लेकिन सिर्फ भलाई करने से तुम्हारा उद्धार होने वाला नहीं है। उद्धार केवल प्रभु यीशु मसीहा पर विश्वास करने से ही होने वाला है। हालेलुया। तो उस लूत और उसके परिवार जो है वो प्रभु पर विश्वास करने वाले लोग, धर्मी लोग थे, इसीलिए उनको वो शहर नगर को नष्ट करने से पहले क्या कर दिया जा रहा था, बाहर निकालने के लिए दो स्वर्गदूतों को भेजा जा रहा था। एक दिन ये जो धरती पर हम रह रहे हैं, ये धरती को भी प्रभु क्या करने वाले हैं, नष्ट करने वाले हैं। हालेलुया।
अगर हम Bible पढ़ेंगे, Bible में ये लिखा है रोमियो के किताब में कि ये धरती भी क्या कर रही है पता है? करहा रही है कि कब मुझे आजादी मिलेगी। ये धरती श्रापित, ये धरती को प्रभु ने क्या किया पता है? ये श्रापित धरती है। प्रभु ने इसको एक अच्छा बनने के लिए ही सृष्टि किया था, परंतु ये अब क्या हो गई है? श्रापित हो गई है। क्योंकि जब प्रभु ने धरती बनाई थी तो कांटे नहीं थे। जब इंसान ने पाप किया उसके बाद कांटे उगना शुरू हो गया। इंसान जब प्रभु से दूर होने लगा तब इस धरती पर श्राप उत्पन्न होने लगे। हालेलुया। हम यदि प्रभु यीशु पर विश्वास करते हैं तो हम श्राप से आजाद हो जाते हैं, लेकिन ये धरती पर वो श्राप काम करती है। और एक दिन परमेश्वर जिसने ये सारे वो संसार को बनाया है, वो इस धरती को क्या करने वाले हैं? नष्ट करने वाले हैं। एक नया धरती बनाने वाले हैं, एक नया स्वर्ग होगा, एक नया नगर होगा जहां पे हम जो विश्वास करते हैं वहां पर रहने वाले हैं। हालेलुया। लेकिन नाश करने से पहले यदि हम यीशु पर विश्वास करते हैं तो वो लूत और उसके परिवार के जैसा हमको भी क्या करने वाला है? अलग करने वाला है। हालेलुया। सिर्फ यदि हम विश्वास करते हैं तो ही। ओके, तो यहाँ पर दो स्वर्गदूतों को भेजा गया, उनको कहा गया कि जाओ लूत के घर पे जाओ, उसकी पत्नी और बेटियों को इस नगर से बहुत दूर लेकर जाओ, क्योंकि इस नगर को मैं आग से नष्ट करने वाला हूं। तो वचन यहाँ पर यह कहती है, लूत देरी करने लगा। लूत सोचने लगा, अरे मेरे बेटियों का आ, क्या बोलते हैं, एंगेजमेंट हो गया है, मंगनी हो गया है, है ना, अब इनकी शादी होने वाली है, हमारे दामाद यही नगर के हैं, अगर मैं मेरी बेटियों को यहाँ से लेकर जाऊंगा तो बाहर इनसे कौन शादी करेगा, कौन इनका जिंदगी आगे बढ़ाएगा। वो सारे टेंशन को लेकर वो उस नगर से बाहर निकलने में क्या कर रहा है, देरी कर रहा है। और जब वो देरी कर रहा है तो स्वर्गदूतों ने क्या किया, जबरदस्ती उसके हाथ को पकड़ा, उसकी पत्नी के हाथ को पकड़ा, उसके बेटियों के हाथ को पकड़ा और उनको नगर से बाहर ले आए। हालेलुया। नगर से बाहर, सदोम और गमोरा से बाहर आने का मतलब है हमारे पुराने जिंदगी से बाहर आना, पाप से बाहर आना, जो अब तक हम गंदगी में जी रहे थे उससे बाहर आना, सारे अपवित्रता, सारे बुराइयों को जो भी हमने किया है वो सबको भूल कर, छोड़कर बाहर आना प्रभु यीशु मसीह को अपनाने के लिए। हालेलुया। तो ये लोग नगर के बाहर आए। नगर के बाहर आने के बाद स्वर्गदूतों ने इनको चार बातें कही।
हालेलुया। कितनी बातें कही? चार। वही चार बात आज हम सीखने वाले हैं और वो अपने भेजे में हम क्या करने वाले हैं? फिट करने वाले हैं और उसके अनुसार हम चलने वाले हैं। हालेलुया। जब हम यीशु मसीहा पर विश्वास करते हैं, अपने पापों का क्षमा मांगते हैं, तो वो क्षमा कर देता है। हाँ, जब हम उसको अपना उद्धार करता, तू ही प्रभु है, तुझे छोड़ कोई परमेश्वर नहीं है, कोई खुदा नहीं है, तू ही मेरा परमेश्वर है। जब हम यीशु को अपने जीवन में स्वीकार करते हैं, समझ लीजिए कि आप उस गंदगी से बाहर आ चुके हैं, आपको पापों की क्षमा मिल चुकी है। आप जो भी पीढ़ियों का भी श्राप अगर होगा ना, यीशु मसीह पर विश्वास करने से वो टूट जाएंगे, आप उससे बाहर आ जाएंगे। जो भी परेशानी, तकलीफ, अ, ज-, बीमारियां जो भी है, उन सारे चीजों से वो हमको क्या करेगा? बाहर लेकर आएगा। लेकिन बाहर आने के बाद हमको क्या कहा जाएगा? चार बातें। याद, सब लोग बोलिए, चार बातें। ठीक है, रेडी? सब लोग तैयार है चार बातें सीखने के लिए? ओके, फिर से पढ़िए सत्रह वचन।
और ऐसा हुआ कि जब उन्होंने उनको बाहर निकाला,
जब उन्होंने उनको बाहर निकाला,
तब कहा, अपना प्राण लेकर भाग जा।
ओके, तो सबसे पहले क्या कहा?
पी
अपना प्राण लेकर। तो सब लोग कहेंगे पहला पॉइंट क्या है? भाग जा। भूख लगी है, ताकत नहीं है, जरा जोर से बोलिए। पहला पॉइंट क्या है? बोलिए भाग जा। अभी मत भागो, ये सुनने के बाद भाग जाना, ठीक है? तो पहला पॉइंट क्या है? सब मिलके, क्योंकि वचन क्या बताती है पता है? जब हम यीशु को विश्व-, अ, स्वीकार करते हैं, यीशु मसीह ही मेरा प्रभु है, वो ही सच्चा परमेश्वर है, वो ही उद्धार करता है, वो ही हमको अनंत काल का जीवन दे सकता है, मैं यीशु के पीछे चलूंगा, यीशु के पीछे हो लूंगा, तो हम एक दौड़ में शामिल हो जाते हैं। ओके, इब्रानी उसका बारह अध्याय उसका एक वचन को हम पढ़ेंगे। इब्रानी का किताब बारह अध्याय उसका पहला वचन।
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है धीरज से दौड़े।
वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है धीरज से दौड़े। ठीक है, वहां पे भी लूत को क्या किया गया, कहा गया भाग जा। यहाँ पे भी वचन हमको क्या कह रही है? जिस दौड़ में तू है उस दौड़ में क्या करना कर शुरू कर, दौड़ना शुरू कर। मसीही जिंदगी एक दौड़ है।
हालेलुया। ये मत सोचिए कि आप प्रभु यीशु को स्वीकार करने के बाद सब अच्छा हो जाएगा, कुछ तकलीफ नहीं होगा, कोई दुख नहीं होगा, कुछ ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। नहीं, दुख आएंगे, तकलीफ आएगी, समस्या आएगी, लेकिन प्रभु यीशु मसीहा उस दुख, तकलीफ, समस्या से हमको बाहर निकाल के फिर से दौड़ने की ताकत देगा। हालेलुया। हम दौड़ में हैं, दौड़, ओके। देखो कभी-कभी, अ, बच्चे जो र-, रेस करते हैं, स्कूल में हो, कॉलेज में हो, या फिर जो ओलंपिक्स में जब लोग दौड़ते हैं, कई बार लड़खड़ा के गिर जाते हैं ना लोग। गिरने के बाद क्या करते हैं वो लोग? साइड हट जाते हैं क्या? फिर से उठते हैं, फिर से दौड़ते हैं। और पता है कोई कोई दौड़ ऐसी होती है, रिले वगैरह जो होता है, बीच बीच में उनको रुकावटें डाली जाती है, उसके ऊपर उनको क्या करना है? जंप करना है। वो, अ, जो रुकावट डाली जाती है उसको वो लोग तोड़ते नहीं है, वो लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर से कूद कर फिर दौड़ना शुरुआत करते हैं। दौड़ का मतलब ही ये है, दौड़ मतलब ये नहीं कि हम, अ, बोलते हैं ना आसानी से दौड़े, ठीक है। दौड़ते समय कभी-कभी लड़खड़ा जाते हैं, कभी-कभी नीचे गिर जाते हैं, कभी कुछ रुकावटें बीच में आ जाती है, कभी-कभी अपने ट्रैक को छोड़ के दूसरे के ट्रैक में दौड़ने लगते हैं, है ना, अपना लाइन छोड़ के दूसरे के लाइन में चले जाते हैं। दूसरे के लाइन में दौड़ के नंबर वन आएंगे तो भी मिलेगा क्या प्राइस? नहीं। अपनी दौड़ में अपने लाइन में ही क्या करना है? दौड़ना है भाई। अपनी जिंदगी, अपना परिवार, तुमको जो चैलेंजेस दिए गए हैं, तुमको जो चुनौतियां आ रही है, तुम्हारी जो समस्याएं हैं, उनका सामना करके, उनको अपना के, उन्हीं को लेके क्या करना है? दौड़ना है। शायद कभी-कभी गिरोगे, शायद कभी-कभी रुकावटें आएंगी, शायद कभी-कभी थक जाओगे, ऐसा लगेगा छोड़ मैं तो जीतने वाला हूं नहीं, हट जाता हूं। लेकिन वचन क्या कहती है? आओ। हालेलुया। आज मैं आपको एनकरेज करना चाहती हूँ कि चलो, मैं भी दौड़ रही हूँ, तुम भी चलो। मैराथन में ऐसे ही करते हैं ना, मैराथन रेस जब करते हैं लोग क्या करते हैं, मैं दौड़ रही हूँ तुम भी क्या हो जाओ, शामिल हो जाओ। हम जो मसीही लोग हैं, हम एक दूसरे को इस दौड़ में क्या करने वाले हैं, सपोर्ट करके हम दौड़ने वाले हैं। वचन कहता है आओ हम क्या करें, जो दौड़ में हमको दिया गया है उसमें हम धीरज से दौड़ते रहे। और फिर वहां पर दो चीजें हैं, हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप। दौड़ते समय क्या आएगी? रोकने वाली वस्तु आएगी। जिनको नहीं पता है उनको मैं बताना चाहूंगी कि जब हमारे ज़-, जिंदगी में कुछ ऐसा होता है, घटना जैसे मेरे साथ हुआ, तो जुलाई सेकेंड 2019 मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे दोनों बच्चे, हम जब कार में अपने गाड़ी में बैठकर हम आ, मेरे घर से मेरे भाई के घर में हम लोग जा रहे थे और बीच रास्ते में वसई के ब्रिज पर हमारी एक्सीडेंट हुई। बहुत बड़ी दुर्घटना हुई। जो रास्ते से हम जा रहे थे हमारी गाड़ी को पीछे से ठोका गया, फिर वो दूसरी जगह गई, दूसरे गाड़ी ने फिर से ठोका, फिर वो पहले लेन पे आ गिरी। तो इस दुर्घटना में मेरे हस्बैंड और मेरे दोनों बच्चों को मैंने खो दिया। लेकिन ये क्या है मेरे ज़िंदगी के लिए? ये एक रोकने वाली वस्तु के समान है। ये घटना मुझे क्या करने के लिए ये घटना कर रही है? मुझे रोकने के लिए, ताकि मैं दौड़ना क्या कर दूं, बंद कर दूं। आप कल्पना कीजिए, जब हमारे जिंदगी में ऐसे होगा, क्या हम दौड़ना चाहेंगे? क्या हम यीशु के यीशु को देखकर यीशु के पास जाना चाहेंगे? नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि जब हम दौड़ रहे हैं तो रुकावटें रुकावटें आएंगी, लेकिन उनको क्या करना है? दूर करना है। नहीं, मैं यीशु को देखूंगी और मैं दौड़ूंगी, क्योंकि मेरा विश्वास क्या है, भले ही वो आज मेरे हस्बैंड और मेरे बच्चे मेरे पास नहीं है, लेकिन वो कहाँ पर है? वो स्वर्ग में है, वो यीशु के पास है, वो यीशु के <coughs> बाहों में है, यीशु के साथ है। और जिस दिन मेरी दौड़ यहाँ खत्म होगी तो मैं उनके साथ शामिल होने वाली हूँ, है कि नहीं? जो यीशु पर विश्वास करते हैं ना, वो कभी अलग नहीं होने वाले। समझ में आया? आज मैं जिंदा हूं, लेकिन एक दिन मुझे भी मरना है। जब मैं मरूंगी तो क्या हो जाएगा? उनके साथ शामिल हो जाऊंगी, और कुछ कुछ बड़ी बात होने वाली नहीं है। हालेलुया। तो ये कुछ चीजें, कुछ रुकावटें जिंदगी में आएंगी, और वो रुकावटें इसीलिए होंगी कि हम दौड़ना क्या कर दें, छोड़ दें, बंद कर दें, हार जाए, रुक जाए, ठीक है। लेकिन वचन कहती है वो रोकने वाली वस्तु को क्या करेंगे? दूर करेंगे। क्यों मैं चिंता करूं? मेरे मेरे प्रभु के पास वो है और मैं भी वहीं पे जाने वाली हूँ। हालेलुया। तो मेरे जिंदगी में ये हुआ, तुम्हारे जिंदगी में कुछ और कारण हो सकता है, कोई और परेशानी हो सकती है, समस्या हो सकती है, लेकिन यीशु को देखकर क्या करते रहे? दौड़ते रहे। और दूसरा, उलझाने वाले पाप आएंगे। हालेलुया। बहुत सारे बार हमको मन करेगा कि हम कुछ पापों में चले जाए, और वो पाप जब हमसे हो जाएगा तो हम अपने दौड़ को रोक देते हैं। समझ में आया? गलती करते हैं कि नहीं? हम सब गलती करते हैं। मैंने भी गलतियां, बहुत गलतियां की है, ठीक है। एक्सीडेंट होने के बाद भी मैं मुझसे गलतियां हुई है। लेकिन जब गलती होती है तो क्या होता है पता है? जब हम कुछ गलत कर बैठते हैं, जब हम गलत सोचते हैं, कार्य कर बैठते हैं, कुछ चीज़ें, कुछ गुप्त पाप हमसे हो जाता है, ये सारी चीज़ें जब हमारे ज़िंदगी में आती है ना, तो ये क्यों आती है पता है? ताकि हम दौड़ना बंद कर दें। नहीं, छोड़, तुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, तूने बहुत बड़ा पाप किया है, तूने बहुत बड़ा का, गंदा काम किया है, अब तुझे क्षमा मिलने वाला नहीं है, तू दौड़ना क्या कर दे, छोड़ दे। नहीं, इसीलिए वहां पे क्या लिखा है, उलझाने वाले पापों को क्या करो, दूर करो। यहाँ पे जो हमारा पाप होता है उसको क्या करो, दूर करो। बातों से जो पाप होता है उसको क्या करो, दूर करो। हमारे ब-, कार्यों से जो पाप होता है उसको क्या होगा। डोंट, ऐसा मत सोचिए कि हम सब बहुत ही सेंट्स हैं, नहीं, हमसे गलतियां होगी। यहाँ विचारों से शुरू होगा, शब्दों में आएगा और कभी-कभी कार्य में भी हो जाएगा। चाहे विचार हो, चाहे शब्द हो या फिर कार्य हो, पाप तो पाप ही है। हाँ, मैंने वो किया तो नहीं ना, लेकिन सोचा तो सही। मैंने वो पाप में उसमें गिरी तो नहीं ना, लेकिन तूने उसके बारे में बोला तो सही। समझ में आ रहा है? पाप पाप होता है, वो तुमको उलझाने के लिए आता है कि बस अब तुझसे ये गलती हो गई, अब तेरा कुछ नहीं होगा, ये रेस को छोड़ दे, तू निकल जा साइड में। लेकिन नहीं, वचन क्या कहता है, दूर कर दे उसको भी, वो विचार को भी दूर कर दे, क्योंकि मेरा प्रभु जो सामने खड़ा है वो क्षमा करने वाला परमेश्वर है। वो कहता है एक बार नहीं, दो बार नहीं, तू जितनी बार मेरे पास आएगा, जितनी बार मेरे पास आएगी, मैं तुझे क्षमा करने के लिए तैयार हूँ। क्षमा पाने के बाद मैं तुझे फिर से हिम्मत दूंगा ताकि तू उसमें फिर से गिरने ना पाए। हालेलुया। तो हम दौड़ में हैं भाइयों बहनों, हम सब दौड़ में हैं, ठीक है। बड़ा हो छोटा हो, बड़ा बड़ा पास्टर होने दो या फिर हम जो नॉर्मल ले, ले पीपल है, हम सब दौड़ में हैं। सबके जिंदगी में रुकावटें रोकने के लिए आएंगी और सबके जिंदगी में उलझाने वाले पाप भी आएंगे, लेकिन दूर करना है और फिर से क्या करना है, दौड़ते चले जाना है। दूसरा वचन पढ़िए, इब्रानी बारह का दो।
और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहे,
हम्म, हम्म, हम्म।
जिस
बस बस, वे किसकी ओर ताकते रहे? विश्वास करता और विश्वास को सिद्ध करने वाला। तुम अपने विश्वास को खुद सिद्ध नहीं कर सकते। तुम्हारे विश्वास को, तुम्हारे विश्वास को कार्य में कोई और नहीं ला सकता। सिर्फ प्रभु यीशु ही तुम्हारे विश्वास का कर्ता भी है और तुम्हारे विश्वास को वो सिद्ध परफेक्ट बनाने वाला भी कौन है? प्रभु यीशु ही है। इसीलिए जब दौड़ोगे तो किसको देख के दौड़ना है? यीशु को। ओके, लोग आएंगे जिंदगी में, लोग आएंगे चले भी जाएंगे। कुछ लोग अच्छा बोलेंगे, कुछ बुरा बोलेंगे, है ना। समय बदलेगा, कुछ मदद करेंगे, कुछ मदद नहीं करेंगे, रिलेशनशिप्स बदलेंगे, बर्ताव बदलेगा, लेकिन दुनिया को देखकर मत चलना। इसने मुझे मदद किया, वो, वो लोग मेरे साथ में थे, ठीक है, थैंक यू Jesus, धन्यवाद, लेकिन वो मेरा लक्ष्य नहीं है, मेरा निशाना उनके ऊपर नहीं है, मैं उनको ताकूंगी नहीं। हालेलुया। मैं किसको ताकूंगी? जो मुझे कभी भी फेल करने वाला नहीं है। लोग तुमको फेल कर देंगे, हाँ छोड़, तुम्हारे बारे में जब लोग जानेंगे, कुछ तुम्हारी खामियों को जानेंगे, गलतियों को जानेंगे, वो तुमको क्या कर देंगे? रिजेक्ट कर देंगे, तिरस्कार करेंगे। लेकिन वो जो अपने, जिसको हम देखकर चलते हैं ना, निशाना, हमारा जो निशाना है, वो हमको कभी तिरस्कार नहीं करेगा, वो हमको कभी रिजेक्ट नहीं करेगा। वो हमेशा यही चाहेगा कि ये दौड़ कर क्या करे, क्योंकि वो हमारा पिता है, वो बाप है। हालेलुया। और वो हमेशा उसका दिल यही चाहता है कि ये दौड़कर मेरे पास लौट आए, जैसा हम अपने बच्चों के लिए चाहते हैं, है कि नहीं? हमारे बच्चे कितनी भी गलतियां कर ले, लेकिन हम तो यही चाहेंगे कि वो मेरे पास दौड़कर आए, लौट कर आए। तो हमारा पिता भी वैसा ही है। इसलिए वचन क्या कहता है, जब तुम दौड़ोगे रोकने वाली वस्तु आएगी, उलझाने वाले पाप आएंगे, उनको दूर करो और फिर निशाने की ओर ताकते हुए प्रभु यीशु को देखते हुए क्या करना, दौड़ते चले जाना, क्योंकि उसने हमारी दौड़ को पहले ही पूरा कर दिया है। यीशु ऑलरेडी दौड़कर आगे पहुंच चुके हैं। हमको क्या करना है, उनका जो दौड़ते समय फुटप्रिंट, जो उनके पैर के निशाने गिरे हैं ना, वहां पर पहुंचने तक वो निशानों के ऊपर हमको फिर से दौड़ना है। हालेलुया। और यीशु जब दौड़ रहे थे, उनको भी उनके जिंदगी में रोकने के लिए बहुत चीजें आई, वो उन्होंने दूर किया। तो हम जब उस पॉइंट पे पहुंचेंगे, हमारे ताकत से नहीं, हमारी बुद्धि से नहीं, हमारे शक्ति से नहीं, यीशु ने जैसा ओवरकम किया, हम भी उसके ऊपर क्या कर सकते हैं, ओवरकम कर सकते हैं। इसीलिए हम अपने पद चिन्हों पर नहीं दौड़ेंगे, यीशु मसीहा के पद चिन्हों पर दौड़ेंगे, जिसने ऑलरेडी दौड़ को पूरा कर भी लिया है, पुरस्कार पा भी लिया है। वो क्या कहता है पता है, हम उसके पुरस्कार हैं। हालेलुया। जब हम इस दौड़ को पूरा, आज मेरे हस्बैंड ने अपने दौड़ को पूरा किया और वो पहुंच गए। यीशु का पुरस्कार कौन है? मेरा हस्बैंड। यीशु क्या कहते हैं, हाँ मेरा बेटा दौड़ के जीत के मेरे पास आ गया। हालेलुया। मेरे दो बच्चे वो दौड़ रहे थे, ठीक है, अब दौड़ के वो यीशु के पास पहुंच गए। यीशु बोलता है ये दो क्या है, मेरे पुरस्कार है। यानी जितना हम जाते हैं उसके पास, उतना उसका क्या है, हम उसके क्या है, पुरस्कार है। हालेलुया। तो इस दौड़ में हम रुकेंगे नहीं। तो पहला पॉइंट क्या है, बोलो भाग जा, जोर से बोलो, रुकने का नहीं बिल्कुल, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट देखते हैं, सत्रह वचन, उत्पत्ति उन्नीस का सत्रह।
और ऐसा हुआ कि जब उन्होंने उनको बाहर निकाला तब कहा, अपना प्राण लेकर भाग जा, पीछे की ओर न ताकना।
हम्म, हाँ, ओके ओके। सेकंड पॉइंट इज पीछे की ओर, सब बोलेंगे पीछे मत देख, मुड़ के मत देख, है ना। वो हिंदी पिक्चर में एक गाना था ना, मुड़ के मुड़ के मत देख। <laughs> हालेलुया। तो वैसे वचन हमको क्या बोलती है, पीछे मुड़ मुड़ के देखना मत बार बार। अरे मेरे जिंदगी में ऐसा हो गया, अरे वैसा हो गया, अब, अब मतलब जो छोड़ कर आए हैं उसे फिर से जा जाकर देखना मत। वो आएगा, याद आएगा। आज मुझे भी याद आते रहेगा, ठीक है। जब तक मैं जिंदा हूं मुझे याद आएगा, क्योंकि मैं इंसान हूं, है ना। मेरे अपने सोच है, मैंने उनके साथ समय बिताया था। मेरे बच्चे, किसी भी माँ के लिए बच्चे इंपॉर्टेंट है, वो कभी मेरे आ, क्या बोलते हैं, जहन से निकलने वाले नहीं हैं। वो यादें आएंगी, लेकिन उन यादों को देखकर मैं पीछे ना मुड़ूं। हालेलुया। बार बार मैं उन चीज़ों की तरफ ना जाऊं जो मुझे क्या करने वाली है, रोकने वाली है, जो मुझे दौड़ में दौड़ने के लिए, दौड़ने से कमज़ोर बनाने वाली है, उन चीज़ों की ओर मुड़कर ना देखे। जो पाप आपने छोड़ दिए ना, यीशु में आने के बाद कुछ चीज़ों को, व्यसनों को आपने छोड़ दिया होगा, फिर वापस से मुड़ के मत देखना। कई बार ऐसा होता है, पता है आपको, मसीही लोग, मसीही लोगों की ज़िंदगी में ऐसे होती है कि एक घर में सारे लोग मसीही है, लेकिन अगर बहन ने पाप किया तो भाई क्या करता है, यीशु को छोड़ देता है। क्यों? क्या फ़ायदा हुआ इतना हम लोग सेवा करते थे, मेरी बहन ने पाप। ऐसा हुआ है। लोग दूसरों को देखकर क्या करते हैं, खुद यीशु से दूर हो जाते हैं। लेकिन इसीलिए वचन कहता है उसकी इसकी ओर मत ताकना। किसको ताकना? यीशु, क्योंकि he will never fail us. यीशु हमको कभी भी फेल करने वाले नहीं है। उनके अंदर ऐसी कोई बात हमको खामी या कमी हमको मिलेगी नहीं जो देखकर हम मुड़ जाएं। समझ में आ रहा है आपको? इसीलिए वचन कहता है कि इसको उसको मत देखो। अरे वो उनके ऊपर मेरा विश्वास था, इनके ऊपर मेरा विश्वास था, अरे वो इतना अच्छा थे लेकिन वो गिर गए, इन्होंने गलती कर दिया, उनको इनको देखकर चलना नहीं है। हालेलुया। इसीलिए वो गीत भी है ना, पिछला सब भूल कर मैं आगे दौड़ा चलूं। वचन में क्या लिखा है, पौलुस क्या कहता है कि पिछला मैं सब क्या करता हूँ, भूल जाता हूँ, आगे जो रख, क्योंकि एक एक आ, बात सच्चाई ये है, शैतान हमारा दुश्मन, ठीक है। अगर परमेश्वर है तो शैतान भी है, स्वर्ग है नरक भी है। हालेलुया। और वो हर चीज करने को तैयार है हमारे दौड़ को रोकने के लिए। लेकिन शैतान को तुम्हारे पिछले जिंदगी से कुछ लेना देना नहीं है।
तुम क्या थे, कितने बड़े डाकू थे, कितने बड़े व्यभिचारी थे, झूठे थे, मक्कार थे, कितने लोगों को धोखा दिया, कितने गाली गलौज झगड़े रगड़े किए, उससे उसको कुछ लेना देना नहीं है। तुम्हारी जिंदगी में आज क्या हो रहा है, तुम बड़े बिजनेसमैन बन गए हो, तुम्हारे पास ग-, बंगला है, गाड़ी है, तुम ऐसे हो वैसे हो, उससे भी उसको फर्क पड़ता नहीं है। अगर वो किसी चीज़ से डरता है, आगे जाकर तुम जो बनने वाले हो उस चीज़ से वो डरता है। समझ में आ रहा है आपको? आगे जाकर तुम्हारा फ्यूचर, तुम्हारा भविष्य में तुम जो होने वाले हो, जो वचन कहती है कि किसी ने कल्पना भी नहीं किया, किसी आंखों ने देखा भी नहीं और किसी के मन में कभी आया भी नहीं, वो हमारा फ्यूचर है। आज हम अपने भविष्य को देख नहीं पा रहे हैं। भविष्य में जो महिमा हमको मिलने वाली है, आज हम उसको देख नहीं पा रहे। आज दुख दिखता है, तकलीफ दिखता है, समस्या दिखता है, लेकिन भविष्य में एक ऐसी महिमा हमको मिलने वाली है, एक ऐसी जिंदगी हमको मिलने वाली है, हम एक ऐसे नगर के वारिस होने वाले हैं, अनंत काल के जीवन को प्राप्त करने वाले लोग हम बनने वाले हैं। वहां तक हम ना पहुंचे, इसीलिए उसको, उसको सिर्फ फ्यूचर से डर लगता है। तुम्हारे प्रेजेंट में क्या हो रहा है इंटरेस्ट नहीं है उसको। उसका उद्देश्य यही रहता है कि इसके पास्ट को भी लो, इसके प्रेजेंट को भी लो और इसके फ्यूचर को क्या कर दो, ब्लॉक कर दो। हालेलुया। लेकिन जब हम निशाने की ओर ताक कर दौड़ते रहेंगे तो हमको लक्ष्य तक पहुंचने के लिए कोई रोकने वाला नहीं है। हालेलुया। क्योंकि हमारा निशाना ही प्रभु यीशु है। वो अपने हमें क्या करता है, अपनी ओर खींच लेता है। तो फर्स्ट पॉइंट हमने क्या सीखा, दौड़ना है, दौड़ना है, दौड़ना है, दौड़ते रहना है। रोकने वाली वस्तु आएगी, लात मारना है, फिर से दौड़ना है। उलझाने वाले पाप आएंगे, दूर करना है, फिर से दौड़ना है। हालेलुया। और दूसरी बात क्या है, पिछली जिंदगी को मत याद करना, गंदगी को मत याद करना। पता है आपको क्या हुआ, लूत और उसकी बेटियां, उसकी पत्नी जब आ गए बाहर, नगर के बाहर, तो लूत की पत्नी का दिमाग मचलने लगा, दिल मचलने लगा उसका। वो सोचने लगी पता नहीं पीछे क्या हो रहा है, हमको तो बोला है पीछे मुड़ के मत देख, है ना। इनको क्या कहा गया, पीछे मुड़ के मत देख। और लूत की पत्नी बोल रही है क्यों बोला रहेगा पीछे मुड़ के मत देख, क्या हो रहा होगा, आग तो मैंने कभी ऊपर से बरसते हुए देखा नहीं है, पता नहीं ये स्वर्गदूत सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं, क्या है पता नहीं, मेरे घर में सब कुछ है, सोना चांदी सब छोड़ के आई हूँ वहाँ पे, पता नहीं वो क्या हो रहा है, कहीं ये कोई, अ, साजिश, क्या साजिश बोलते हैं ना, हाँ, कहीं ये कोई साजिश तो नहीं है, ये वो करके। और उसने क्या कर दिया, पीछे मुड़ के देख ली।
जैसे ही उसने देखा वो नमक का खंबा बन गई। आज भी वो खंबा है, कहाँ पे है? है ना इज़राइल में आज भी वो खंबा है, नमक का खंबा बोलते हैं। वो नमक का खंबा क्यों बन गई? क्योंकि उसने पीछे मुड़ के देखा। नमक का खंबा बनने का मतलब है तुम जहां पे हो वहीं पे क्या हो जाओगे, स्टैग्नेंट हो जाओगे, वहीं पे तुम फ्रीज हो जाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे जिंदगी में, आगे नहीं बढ़ पाओगे। जहां पे हो वहीं पे अटक के बैठ जाओगे अगर तुम पीछे मुड़ के देखे तो। Bible बताती है जो पीछे मुड़ के देखते हैं वो कुत्तों के जैसे हैं। कुत्ता क्या करता है? उल्टी करता है, फिर पूरा शहर घूम के आता है, फिर वापस अपने उल्टी को क्या करता है? बोलो ना, इतना शर्माते क्यों हो? वापस से उसको ही क्या करता है? चाटता है। जो दारू पीना छोड़ देता है फिर वापस दारू पीने लगता है, वो किसके समान है? जो व्यभिचार करना छोड़ देता है फिर से व्यभिचार में चला जाता है, वो किसके समान है? गाली गलोच, झगड़े रगड़े हम जो छोड़ के आए हैं वापस से हम उसी में अगर चले जाते हैं तो हम, हमको Bible क्या कहती है? हम अपने बारे में बोलेंगे या दूसरे के बारे में नहीं। Me, if I am going back again and again, अगर मैं वापस से वापस से पीछे जिंदगी में जा रही हूँ तो मेरी जिंदगी कुत्ते के समान है। और अगर वो उतनी बस नहीं हो गई तो आगे लिखा है कि सुअर के जैसे हैं, क्योंकि सुअर क्या करता है, उसको अच्छे कीचड़ से निला धुला के अपने बंगले में रख दो, लेकिन बंगले में उसको सांस लेने तकलीफ होती है, वो फिर से बंगले से बाहर जाएगा, कीचड़ ढूंढेगा और कीचड़ के अंदर जाके सो जाएगा, क्योंकि उसे कीचड़ ही पसंद है। हालेलुया। इसीलिए वचन कहती है पीछे मुड़ के मत देखना। आज अगर हमको कोई बोलता है कुत्ता कुत्ती तो हमको गुस्सा आता है ना? अच्छा लगता है क्या कोई हमको बोलेगा तो? नहीं, गुस्सा आता है। लेकिन Bible बताती है जो अपने जिंदगी में पीछे मुड़ के देखते हैं उनके लिए यही नाम ठीक है। हालेलुया। ये वचन, वचन में, वचन में लिखा हुआ है। इसीलिए कभी भी जो चीजों को छोड़ के आए हो, मूर्ति पूजा छोड़ के आए हो, जादू टोना छोड़ के आए हो, सब दुनियादारी छोड़ के आए हो, फिर वापस उसमें जाने का सोचना नहीं। जो आगे रखा है लक्ष्य की ओर बढ़ते चले जाना है। हालेलुया। बीच बीच में पीछे मुड़ के देखोगे तो नमक का खंबा बन जाओगे, जिंदगी में आगे बढ़ नहीं पाओगे। तीसरा पॉइंट,
और तराई भर में न ठहरना, उस पहाड़ पर भाग जाना नहीं।
तराई में न ठहरना। हालेलुया। जिंदगी में क्या है? थोड़ा ऊंचा थोड़ा नीचा, थोड़ा ऊंचा थोड़ा नीचा, थोड़ा ऊंचा थोड़ा नीचा, है कि नहीं? ऊंचे पर रहते हैं तो अच्छा लगता है, लेकिन फिर बाद में एक खाई भी बीच में आती है, है ना?
आती है कि नहीं? हम सबके ज़िंदगी में आती है। प्रभु एक बार हमको क्या करता है, ऊंचाई पे चढ़ा देता है, लेकिन कभी-कभी हमारे विश्वास को परखने के लिए हमको तराई से भी होकर गुजरना पड़ता है। लेकिन तराई में भी वो हमको छोड़ता नहीं है। वचन क्या कहती है, तू मौत से भरे अंधकार की तराई में होकर भी गुजरे तो मैं तेरे साथ रहूंगा। तराई आएगी, तराई तराइयां आएंगी, लेकिन वो तराई में ये मत सोचना कि प्रिय क्या प्रभु ने मेरे को खड्डे में डाल दिया। प्रभु खड्डे में इसीलिए डाल रहा है क्योंकि वो चाहता है कि तुम पहले खड्डे में, खाई में, तराई में उतरो, क्योंकि एक तराई जब खत्म होगी तब दूसरी पहाड़ चालू हो जाएगी। बराबर? पहाड़ के बाद में दूसरा पहाड़ तुरंत नहीं आता, पहाड़ के बाद में खाई आती है, खाई के बाद दूसरा पहाड़ आता है, वो दूसरा पहाड़ पे चढ़ने के बाद में दूसरी खाई आएगी, फिर तीसरा पहाड़ आएगा। यानी यदि पहाड़ों को तुम्हें प्राप्त करना है, क्रॉस करना है, तो बीच-बीच में खाइयां भी आएंगी। लेकिन वचन कहती है खाई आएगी तो रुक मत जाना, आशा छोड़ मत देना, विल हार मत जाना। खाई आएगी लेकिन मैं तेरे साथ हूँ, मेरी शांति तेरे साथ वहां पे होगी। आज मेरी जो, मैं अपनी गवाही ये बताऊं, देखो मैंने जो खोया है वो बहुत बड़ा एक लॉस है, है ना। हम एक मनुष्य के तौर पर जब हम सोचेंगे तो मेरा लॉस बहुत बड़ा है, लेकिन इस लॉस में भी अगर मुझे शांति है, मैं पागल नहीं हो गई हूँ, है ना, मुझे साइका क्या बोलते हैं, साइकेट्रिक प्रॉब्लम नहीं हुआ है, मैं शरीर में बीमार नहीं पड़ रही हूँ, ठीक है। और एक शांति है कि बाबा जो हंस रहे हैं उनके साथ मैं हंस पाऊँ, जो रो रहे हैं उनके साथ मैं रो पाऊँ। एक नॉर्मल सी, जिसको बोलते हैं ना, एक नॉर्मल जिंदगी अगर मुझे मिली है इस तराई में भी, क्योंकि प्रभु मेरे साथ है, नहीं तो इट इज़ इम्पॉसिबल। मैं एक साइकोलॉजी स्टूडेंट हूँ और मैंने पागल खाने में बहुत सारे पेशेंट्स को हमें, हमने देखे हैं, बहुत सारे पेशेंट्स से हमने डील किए हैं, लेकिन उनकी जो शौक की वजह से, इस चीज़ की वजह से, उस चीज़ की वजह से कई लोगों का ये मानसिक संतुलन पूरी तरह से बिगड़ जाता है। इतना बिगड़ जाता है कि घर वाले उनको लेने के लिए कभी नहीं आते, छोड़ देते हैं मेंटल हॉस्पिटल में हमेशा के लिए। लेकिन मेरा प्रभु मेरे साथ था, इसीलिए मैं कभी उस खाई में रह नहीं गई। हालेलुया। प्रभु कहता है तुम्हारे जिंदगी में भी खाइयाँ आएंगी, घाटी आएगी, तराई आएगी, लेकिन वहां रुक मत जाना। ये सोचना कि ये मेरे परीक्षा का समय है, ये मेरे जा क्या बोलते हैं, प्रभु मुझे टेस्ट कर रहा है कि मैं उससे ज़्यादा प्यार करती हूँ। जब अभी मैं नए जगह में शिफ्ट हुई तो वहाँ पे वॉचमैन वॉच कई दिनों तक वो मुझे नोटिस कर रहा है, ये लेडी अकेली रहती है, अकेली आती है जाती है। और अचानक उसने फिर एक दिन पूछ लिया कि आपके मिस्टर वगैरह कहाँ है, तो मैंने उनको सब बताया। जब बताया तो वो, क्योंकि वो एक अन्य विश-, अन्य विश्वासी है, तो मतलब क्या बोलते हैं, अन्य जाति है, उतना उसको विश्वास नहीं है, तो वो उसके मुंह से फटाक से क्या निकला, कि प- देव आंधळा आहे का, मतलब परमेश्वर अंधा है क्या, परमेश्वर को कुछ समझता नहीं है क्या, एक कैसा कैसा काम। मतलब वो इतना शौक हो गया कि वो डायरेक्ट किसको कोसने लगा, परमेश्वर को कोसने लगा। अब उसके भाषा में मैं उसको क्या समझाऊं, तो मैंने उसके भाषा में उसको कहा नहीं नहीं नहीं, परमेश्वर अंधा नहीं है, परमेश्वर को समझता नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, वो स, उसके जैसा बुद्धि किसी के पास है नहीं। लेकिन पता है ना, अभी उनके भाषा में मैंने उनको समझाया, सीता को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी। क्यों परीक्षा देते हैं? ताकि क्या करे, विश्वास उसका परखा जाए। तो वैसे ही प्रभु कभी-कभी हमको क्या करता है, परमेश्वर परखता है। हालेलुया, हालेलुया। मैं वो चीज़ को नहीं बोल रही हूँ, लेकिन उनके भाषा में उनको समझाने के लिए मैंने कहा कि हमारे ज़िंदगी में भी कभी-कभी हमारी परीक्षा ली जाती है और परीक्षा में जीतने के लिए भी प्रभु क्या देता है, बल देता है। इसीलिए तराई में रुककर, रोकर, हार कर बैठना या रुकना नहीं है। तो चौथी बात क्या लिखी है,
उस पहाड़ पर भाग जाना, नहीं तो तू भी भस्म हो जाएगा।
उस पहाड़ पर चढ़ जाना। पहला क्या है पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट रुकना नहीं, चौथा पॉइंट पहाड़ के ऊपर चढ़ जा। पहाड़ का मतलब क्या है? प्रभु यीशु मसीहा, है ना। भजन संहिता में क्या लिखा है कि मेरी सहायता कहाँ से आती है? सियोन के पर्वत से। पर्वत कौन है? प्रभु यीशु। वो हमारा चट्टान है, कभी हिलने डुलने वाला नहीं है, मजबूत है, स्ट्रांग है। जब हम वीक हो जाते हैं, जब हम कमजोर हो जाते हैं, तो उस मजबूत चट्टान को पकड़ के रहना बहुत जरूरी है, नहीं तो हम भी क्या हो जाएंगे, डूब जाएंगे, हम भी बहकर निकल जाएंगे। हालेलुया। तो वचन क्या कहता है? उस पहाड़ पर चढ़ जाना। पहाड़, पहाड़ पर जब हम चढ़ते हैं, पहाड़ की चोटी, एक, एक जो पहाड़ होती है उसकी जो चोटी होती है, वहाँ पर अगर किसी को झंडा लगाना है तो वहाँ एक ही इंसान जा सकता है। समझ में आया? एकदम एकदम शार्प चोटी जहाँ पे एक ही इंसान खड़ा रह सकता है, और वो वहाँ पे क्या कर देगा, जाके झंडा गाड़ देगा। यानी इसका मतलब क्या है? पहाड़ पर चढ़ने का मतलब है तू अकेला जा। हालेलुया। मतलब कलीसिया में आना, लोगों के साथ संगति करना, प्रार्थनाओं में आना, और, अ, क्या बोलते हैं, हाउस ग्रुप में आना, विजिटिंग करना, ये सब ज़रूरी है, अच्छा है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? अकेले अपने परमेश्वर से मिलना। हालेलुया। अपने व्यक्तिगत जीवन में, अपने लाइफ में परमेश्वर से रोज़ क्या करना? बातें करना। हालेलुया। आज मैं जब मेरे घर में अकेली रहती हूँ तो मैं दिन भर परमेश्वर से क्या करती हूँ? बातें करती हूँ। लेकिन जब हम परिवार में रहते हैं, जब हम सबके साथ रहते हैं, तो हमको क्या करना पड़ता है? टाइम निकाल कर अकेले होना पड़ता है। आप दिन भर अकेले नहीं रह सकते, बराबर? बच्चे हैं, पति है, काम काज है, तो हमको टाइम निकाल कर अकेले में होना पड़ता है। अब मैं अकेली हूँ तो दिन भर मैं अकेली हूँ, कभी भी उससे बातें करो, कभी भी उसके साथ हम क्या कर सकते हैं, अकेले में समय बिता सकते हैं। लेकिन चौथी बात जो हमको बहुत मजबूत कर सकती है वो है अकेले में प्रभु के साथ टाइम निकालना, अकेले में प्रभु के साथ बने रहना, बातें करना। मैं तो सिर्फ उससे ऐसे बातें करती हूँ जैसे नॉर्मली आप लोगों से मैं बातें करती हूँ। मेरे को ये तकलीफ हो रहा है, मुझे ये दिमाग खाए जा रहा है, मेरे को ये हो रहा है, ऐसा है प्रभु। कभी उसको धन्यवाद देना, कभी उसकी प्रशंसा करना, कभी रो देना, कभी हंस देना, कभी गाना लगा के नाचना। अकेले में मैं मेरे परमेश्वर के साथ क्या हूँ? मस्त हूँ। हालेलुया, हालेलुया। तो कभी-कभी हमको ज़रूरत है, कभी-कभी नहीं, मोस्ट ऑफ द टाइम ज़रूरत है, एक तो दौड़ना है बिना रुके बिना थके, दूसरा कभी पीछे मुड़ के नहीं देखना है उन गंदगी की ओर जो छोड़कर आए हैं, तीसरा तराई आएगी तो तराई में रुकना नहीं है, लेकिन चौथा ऊपर चढ़ जाना है, प्रभु के पास संगति रखना है, क्योंकि वहीं से मेरी सहायता आने वाली है, बाकी कहीं से सहायता आने वाली नहीं है। वहीं से वो उन बातों को सुनता है जो तुम्हारे शब्द से तुमने कहे नहीं हैं, है ना। कई बार हमारे, हम कुछ नहीं बोलते हैं लेकिन दिल में कुछ बातें होती है, प्रभु उनको जानता है। कई बार हम बोल नहीं पाते हैं, हमारे आंसू क्या करते हैं, प्रभु से बातें करने लगते हैं, क्योंकि वो अकेला का समय होता है। हालेलुया। तो ये चार पॉइंट्स अपने ज़िंदगी में हम याद रखें। सबसे पहली बात ज़रूरी ये है कि सदोम और गमोरा नगर से हम क्या करें, बाहर आ जाएं। पाप की ज़िंदगी को छोड़कर हम क्या करें, बाहर आए। और बाहर निकालने के लिए प्रभु तैयार है। प्रभु को अपना हाथ दे दे, ले यीशु मैं अपने हाथ को तेरे हाथों में रख देता हूँ, अब मुझे खींच कर क्या कर, बाहर ले चल। और जब हम प्रभु यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार करते हैं, अपने ज़िंदगी को, अपने हाथ को, अपने निर्णयों को, अपने सब कुछ उसको दे देते हैं, तब यीशु हमको बाहर लेकर आता है। लेकिन बाहर आने के बाद ज़िंदगी भर जब तक वो हमको लेने नहीं आता या हम उसके पास नहीं चले जाते, तब तक ये चार बातों को क्या करना है, याद रखना है। हालेलुया। वो चार बातें क्या है, एक लास्ट बार दोहराएंगे। सबसे पहला, सब लोग आप भी बोलिए, सबसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पहाड़ के ऊपर चढ़ना। मेरी सहायता वहीं से आती है। हालेलुया। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं। Thank you Jesus.